हेलो दोस्तों, welcome motivation king study Adda में आपका स्वागत है। जैसा कि हमने पहले इसके पिछले लेक्चर में हमने सीखा, देखा था कम microphone के बारे में। प्रेशर microphone में हमने carbon microphone and capacitor microphone के बारे में जाना। आज के सेशन में हम देखेंगे Moving coil microphone, जो कि प्रेशर microphone का एक पार्ट है। तो let us start. What is moving coil microphone? Moving coil microphone वैद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित है। जब ध्वनि दाब परिवर्तन चुंबकीय क्षेत्र में रखी गई कुंडली को मूव करते हैं तो कुंडली से पास करने वाली मैग्नेटिक फ्लक्स में परिवर्तन होता है। जब हम मूविंग कॉइल को, मूविंग कॉइल microphone को चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर आश्रित है, जब इसमें हम ध्वनि दाब पर परिवर्तन करते हैं तो जो चुंबकीय क्षेत्र के पास जो कुंडली रखी होती है वो मूव करने लगती है तथा कुंडली के पास होने वाले पास करते ही उसमें मैग्नेटिक फ्लक्स में परिवर्तन होने लगता है, अतः मैग्नेटिक फ्लक्स में परिवर्तन होता है तथा कुंडली में एक ईएमएफ प्रेरित होता है, यानी इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फोर्स उत्पन्न होता है, जो कि microphone के आउटपुट पर प्राप्त होती है, जो हमारे microphone के आउटपुट पर प्रदर्शित होती है। जैसे कि हम जानते हैं E equal to D phi upon D T, phi equal to B dot A. या आप इंटर की कक्षा में पढ़े हुए हैं तो ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा। E equal to D A upon D T into B equal to V L B, V L B is constant, then E equal to या ई समानुपाती ई बी, अर्थात इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फोर्स वोल्टेज के समानुपाती है। स्ट्रक्चर है आपका मूविंग कॉइल microphone की संरचना है। ये आपके डायफ्राम है, डायफ्राम बोल सकते हैं आप, प्रोटेक्टिव कवर भी बोल सकते हैं आप इसको। ये आपके इनपुट साउंड है, यहाँ से इनपुट किया जा रहा है। देन ये स्प्रिंग लगी हुई है और ये आपकी कॉइल है। ये नॉर्थ पोल है, साउथ पोल है, नॉर्थ पोल है। ये आपका पोल पीस है। ये जो बने हुए हैं लाइन, ये सिल्क क्लॉथ पार्टीशन है। आपका ये ट्यूब लगा है। ये दोनों मैग्नेट है, मैग्नेट है और आउटपुट वोल्टेज है, ठीक है। ये आपकी संरचना हो गई। इस तरह आपका मूविंग कॉइल microphone की संरचना होती है। नेक्स्ट है <clears throat> इसके कुछ पार्ट्स हैं। चुंबक, इसमें चुंबक क्या करते हैं, इसमें प्रयुक्त मैग्नेट पॉट टाइप की अस्थायी चुंबक होती है, जिसमें एक सेंट्रल पीस और पेरिफेरल पोल पीस होता है। इस प्रकार की मैग्नेट पोल पोलिस या पीस के मध्य गैप में यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड प्रदान करती है। नेक्स्ट है diaphragm. Diaphragm non magnetic material की एक पतली गोल व हल्की सीट होती है। इसको स्प्रिंग की सहायता से मैग्नेट की बॉडी से कनेक्ट किया जाता है। स्प्रिंग्स द्वारा डायफ्राम के मूवमेंट को कंप्लेंस प्रदान किया जाता है। इसमें कुंडली भी प्रयुक्त होती है, जैसा कि आपने स्ट्रक्चर या संरचना में देखा आपने। कुंडली को एक कार्डबोर्ड सिलेंडर पर लपेटा जाता है। एक कार्डबोर्ड सिलेंडर होता है, उस पर कुंडली को रोलिंग रोलिंग करके लपेटा, जैसे एक कार्डबोर्ड हो गया, दो मिनट के लिए सपोज कर लीजिए कार्डबोर्ड हो गया, इसमें कुंडली को लपेटा जाता है, ठीक है। ये कुंडली आपकी हो गई, ये आपका कार्डबोर्ड हो गया, इस पर इसे लपेटा जाता है, ठीक है, जो कि डायाफ्राम से अटैच्ड होता है। कॉइल एकल परत वाली पतली इनमेल्ड तार होती है। इसके हम कैरेक्टरिस्टिक्स देख सकते हैं, जिसे आप हिंदी में अवलक्षण कहते हैं। इसकी आउटपुट इम्पीडेंस 25 ओम से 50 ओम के बीच में होती है। इसमें डिस्टार्शन 5% से कम होता है। इसका एस बाई एन रेशियो सबसे कम होता है। इसमें फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स जो होती है 60 हर्ट्ज से लेकर 6 किलो हर्ट्ज के बीच में होती है। इसकी डायरेक्टिविटी यानी इसकी दिशा ओमनी डायरेक्शनल न होकर कार्डायड होता है। इसका यूज एप्लीकेशन या यूज हम चल सकते हैं, इसका यूज पब्लिक एड्रेसिंग सिस्टम में अधिकतम किया जाता है तथा हाई फाई रिकॉर्डिंग सिस्टम में किया जाता है। नेक्स्ट है आपका क्रिस्टल microphone. ये भी प्रेशर microphone का एक पार्ट है। क्रिस्टल microphone जो है पीजो इलेक्ट्रिकल क्रिस्टल के विपरीत फेज के मध्य यांत्रिक दाब लगाने पर उनके विपरीत सतहों के मध्य विभवांतर उत्पन्न हो जाता है। यह गुण दाब वैद्युत प्रभाव या पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहलाता है। पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की यह संरचना है। जैसा कि पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में एक पार्ट जो मूवेबल होता है, जैसे कि ऊपरी वाला पार्ट मूवेबल रहता है और निचली वाला पार्ट फिक्स रहता है और इसमें मेटल रखा जाता है, ठीक है। तो हम आपको <clears throat> एक एग्जांपल के थ्रू बताते हैं। जैसे कि हम ले लेते हैं एग्जांपल, सपोज करिए जो लोहार होता है, लोहार किसी भी औजार को जब साइज़ देता है तो वह छेनी, छेनी क्या बोलते हैं, हथौड़ी, हथौड़ी का इस्तेमाल करता है और एक अस्थाई, एक अस्थाई होती है जो हथौड़ी आपकी है और एक जो अस्थाई होती है जैसे वो लकड़ी का गुटका हो या लोहे की प्लेट हो उस पर रखता है और जिस चीज़ पे वो आकार देता है उसको मूव करता है, यानी उस पर पीटता है, अर्थात वो मूवमेंट उस पर करता है। और उसमें जो रखे हुए पदार्थ है, जो रखा हुआ मटेरियल है या वस्तु है, उसे हम रॉकेट सॉल्ट के रूप में ले लेते हैं। तो उस पर जो अप्लाई करेगा, मूव करेगा, ठीक है, यही जो उसमें मैकेनिकल फोर्स उत्पन्न होगी, तो मैकेनिकल फोर्स उत्पन्न होगी उसके सहायता के द्वारा, तो जो लोहे का या जो मटेरियल है उसकी साइज़ में जो बदलाव आएगा, ठीक है, ठीक उसी प्रकार पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में एक मूविंग प्लेट होती है और एक फिक्स्ड प्लेट होती है और उसमें राकेश सॉल्ट डालकर उस पर मैकेनिकली फोर्स ऊपर से अप्लाई किया जाता है, ठीक है। ये आपका रहा पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। तो इसका तात्पर्य है जब हम मटेरियल को टच करते हैं, जब लोहार किसी औजार को या किसी मटेरियल को पीटता है तो उसमें जो इलेक्ट्रिकल नहीं, इलेक्ट्रिकल तो हम बोल नहीं सकते, जैसे कि वो मान लीजिए औजार गर्म है, जो हम छीनी या छीनी है या हथौड़ी, उससे हम जब उसे पीटते हैं तो वह वो भी गर्म होता है, अर्थात उसमें मैकेनिकल एनर्जी काम करती है और उसका कुछ भाग उस पर चला जाता है, यानी कुछ वोल्टेज अप्लाई हो जाता है, ठीक है। यही पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है। आइए हम देखते हैं क्रिस्टल microphone की आगे संरचना कैसी होती है। तो देन क्रिस्टल को दो सतहों के मध्य काटकर स्लाइस बनाए जाते हैं। इसमें धातु की परतों को इलेक्ट्रोड लगाकर पोटेंशियल डिफरेंस को आउटपुट टर्मिनल तक ले जाया जाता है। क्रिस्टल के दो पतले स्लाइस काटकर एक इंसुलेटिंग होल्डर में रखा जाता है, ठीक है। इंसुलेटिंग होल्डर में इसको रखा रखा जाता है तथा इनके मध्य एयर स्पेस भी रहती है तथा डायफ्राम के ऊपर भी सुरक्षात्मक कवर लगाया जाता है। जैसा कि ये क्रिस्टल microphone की संरचना है, आप देख रहे हैं। इसमें एक क्रिस्टल यूनिट है, इसमें पीजो पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल है, जैसा कि हमने पीछे बताया। ये पुश रॉड है, ये डायाफ्राम है एल्युमिनियम की, ये स्प्रिंग लगे हुए हैं आपके सपोर्टर के लिए, नहीं स्प्रिंग है और ये सपोर्टर है जो इसे सपोर्ट करेगा, फिक्स करेगा। यहाँ से हम साउंड इनपुट कराएंगे और यहाँ पर हमको आउटपुट जनरेट होगा। ये टर्मिनल्स हैं, प्लस और माइनस के टर्मिनल्स हैं, ठीक है। ये आपका रहा क्रिस्टल microphone की संरचना हो गई। अब इसके हम कैरेक्टर स्केच के बारे में जान सकते हैं, अब लक्षण जिसे हिंदी में कहते हैं, क्या इसके कैरेक्टर स्केच है इसके बारे में हम देखते हैं। जैसे कि इसकी आउटपुट इम्पीडेंस पाँच मेगा ओम होती है, इसका फ्लैट फ्रिक्वेंसी साठ हर्ट्ज से दस किलो हर्ट्ज के बीच में होती है। इसकी सेंसिटिविटी यानी संवेदनशीलता जो है अच्छी होती है, जो कि पचास मिली वोल्ट से पचास मिली वोल्ट या छब्बीस डेसिबल हो सकती है। इसका एस बाई एन रेशियो बहुत कम होता है, जो कि चालीस डीबी से पचास डीबी के मध्य होती है। इसमें डिस्टार्शन एक परसेंट होता है और डायरेक्टिविटी ओमनी डायरेक्शनल होती है, ठीक है। इसकी डायरेक्टिविटी ओमनी डायरेक्शनल होती है, जैसा कि हमने आज के लेक्चर में देखा, ठीक। ऐसे हम प्रेशर microphone के बारे में हमने बताया आपको, प्रेशर microphone के पार्ट के बारे में आपको डिस्कस किया। अगले लेक्चर में हम देखेंगे ग्रेडियंट microphone, ग्रेडियंट microphone के टाइप्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना जरूर न भूलें। धन्यवाद।